हेलो फ्रेंड्स दिस इस गनेश आज की वीडियो में हम देखेंगे हमारा दिवाली फायरवक्स टैश 2020 पार्ट 10 इस वीडियो को लाइक करें नीचे लाल वाला प्रटन दबागे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों हमारे 100 के सब्सक्राइबर्स होने ही वाले हैं चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं तो सबसे पहला क्रेकर दोस्तों हमारे पास है एक बहुत ही कमाल की आइटम यह है संशानी ब्रेंट के लॉलिपॉप्स इसकी MRP लेखी है 468 रुपीस लेकिन हमें यह बॉक्स मिला है 80 रुपीस का और एक बॉक्स में आते हैं 3 आप इसकी पैकेजिंग चारो तरफ से देख सकते हैं यह एक बिल्कुल ब्रेंड न्यो एटम है दोस्तों जो मैंने इसी साल देखी है मुझे लगता है कि एक फाउंटेन या फ्लावर पर्ट होगा दोस्तों ऐसे थ्री पीसिस की पैकेजिंग में आने वाले फाउंटेन मै एक दम प्रॉपर ब्रेंडिंग करी है उपर लिखा है सेंशान बीच में लॉली पॉप्स और नीचे कंपनी का नाम उसके लब आप चारो तरफ से देख सकते हैं जो इस पर एफेक्ट बना है मुझे लगता है फ्लावर पर्ट ही होगा यह आप इसका बेस देख सकते हैं का हमारे पास है संराइस ब्रैंड की 300 वाली लार इसकी MRP लिखी है दोस्तों 1200 रुपे लेकिन हमें यह बॉक्स मिला है ओनली 150 रुपीज का आपको यह होल सिल में 120 तक का भी मिल सकता है और एक बॉक्स में आते हैं 300 क्रेकर यानि हमें एक क्रेकर पड़ा है 50 पैसे का मुझे इ लगी इसमें जिलाने का प्रॉपर तरीका भी दिया गया है दोस्तों और आप चारों तरफ से देख सकते हैं दोस्तों काफी अच्छी क्वालिटी की पैकेजिंग करी है इस बॉक्स की अंदर एक पेटी है उसके उपर प्लास्टिक की पन्नी लगी है चलिए इस प्लास्ट क्रेकर्स रोल करके रखे हैं इसके लब आपको पांसो हजार पंद्रासो पांच जार यहां तक की दसजार वाली लड़ी भी मिल सकती है यह देखे कुछ इस प्रकार की पैकिंग है और यह अक्वार लगे है इसे हटाते हैं दोस्तों और आपको दिखाते हैं साउथ हिंडि लडियों को जलाने के दो तरीके हैं दोस्तों यहांते से पूरा का पूरा खोल कर और लिटा कर जलाएं जिससे डूरेशन जादा होगी और सारे बटाके आप क्लियरली सुन सकेंगे और दूसरा तरीका है कि इसका एंड़ वाला पार्ट थोड़ा सा रोल में रहन दे जिसे की MRP लिगी है दोस्तों 213 रुपीस लेकिन हमें यह बक्स मिला है ओनली 85 रुपीस का आपको यह होल सिल में 70 रुपीस तक का भी मिल सकता है और एक बक्स में आते हैं 10 पीसिस इसमें आपको सूतली बम देखने को मिलते हैं जिनका साइस लगबग नाज़ी बम जितना है और पर शायद अवाज भी उतनी ही हो चलिए इस बॉक्स को खोल कर देखने को में काफी अच्छी बैख फ्यूज बींक इसके sticker पे लिखा है मुनना किंग बॉम जो कि इसकी company का नाम है चलिए sticker को हटाते हैं और इसका fuse को review करते हैं तो आप देख सकते हैं इसका fuse ठीक सा है ज्यादा लंबा नहीं दिया है तो इसे केरफुली ही जलाना दोस्तों और आप देख सकते हैं इसकी अवाज काफी कर देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट पटागा दोस्तों हमारे पास इस वीडियो के लिए है गुडिया प्रेंट के अशारफी फ्लावर पॉट्स ये मटका फ्लावर पॉट है इसकी अमर्पी लिए 700 रुपीस लेकिन हमें ये बॉक्स मिला है ओनली 130 रुपीस का आपको ये होल मटका फ्लावर पॉट्स काफी पसंद है हमने 2018 में 5 टाइपस मटका फ्लावर पॉट्स का कंपेरिजन भी किया था दोस्तों जो आप उपर आई बटन क्लिक करके देख सकते हैं चलिए अब इस बॉक्स को खोल कर देखते हैं दोस्तों तो आप देख सकते हैं अंदर से हमें रेड कलर के 5 अश्रफी मटका फ्लावर पॉट्स देखने को मिलते हैं बहुत ही सुंदर लग रहे हैं मुझे लगता है इन सबका रेड इफेक्ट भी हो सकता है और एक पीस देखे आप कुछ इस प्रकार का है इसके टॉप एक स्टिकर लगा है जैसे हम एपल पे देखते ह अश्रफी और आप इसे चारों तरफ से देख सकते हैं दोस्तों गोडिया ब्रेंट की फॉइल लगी है इसका वेट मुझे लगबग 500 ग्रैम्स लगा दोस्तों तो मुझे लगता है इसकी डूरेशन लगबग 1-5 मिनट तक तो होगी ही आप इसे देख सकते हैं काफी मिल सकता है दोस्तों और एक बक्स में आते हैं 10 पीसिस पॉपकॉर्ण क्रैकर्स का एफेक्ट दोस्तों काफी अच्छा होता है यह चीटपूट की तरह जलते हैं और इनके अंदर से पॉपकॉर्ण की अवाज निकलती है हमने हमारे चैनल पे दोस्तों लीमा ब्रैंड का प प्रकार का है दोस्तों इसके ओपर भी प्रॉपर ब्रैंडिंग करी है इसकी कॉलिटी सच में काफी अच्छी है यह इसका बॉटम पार्ट देखे एकदम एवन है और यह देखे इसका टॉप पार्ट आप इसका फ्यूस भी देख सकते है काफी लंबा और अच्छा है जो इसके अच्छी प्रेकर होते हैं दोस्तों वो चीटपूर से काफी ज़्यादा हाइट पकड़ते और इनकी वाज भी थोड़ी जादा होती है चलिए नेक्स्ट क्रेकर देखते हैं नेक्स्ट फायरवक दोस्तों हमारे पास है संचान ब्रैंड के लूनिक एक्स्प्रेस रो गए एक पैकिट में आपको दोस्तों दस रोकिट देखने को मिल जाते हैं यह लूनिक एक्स्प्रेस है यानि कि अकाश में जाके एक रिपोर्ट यानि सिंगल साउंड करते हैं इसकी बहुत अच्छी कॉलिडी से बैकिंग गरी है दोस्तों चले इसकी उपर की प्लास्टि लीजिए उसमें खूब सारे मिट्टी भरिए और उसमें रोकिट को खड़ा करके उसे जलाइए इसके लाब आप यह ज़रूर चेक करें कि रोकिट की हैट आप से जादा हो इसे नीचे बैठ के चलाएंगे तो बैस्ट रहेगा साथ ही साथ इससे दूरी भी बनाके रखें स्पार्कलर से जलाएं इसको तो चलिये दोस्तो अब इस बॉक्स को खोल कर बेखते हैं आप देख सकते हैं काफी संदर क्वालीटी के रोकिट्स मिलते हैं अमें इस में और बहुत ही संदर टरीके से पैकिंग करी है जैसे की कौक ब्रैंड में आती है इसके उपर और स्क्रीमिंग रॉकेट भी देखने को मिल सकते हैं चले बहुत हम एक पीस दोस्तों पास से देखते हैं तो आप देख सकते हैं इसके ओपर लिखा है टॉप पे लिउनिक बीच में संशाइन उसके नीचे रॉकेट और उसके नीचे कमपनी का नाम इसका जो फ्यूस है उसके भार देख सकते हैं आप फास्ट बर्निंग पेपर लगा है और यह देखिए अंदर आपको फ्यूस दिख रहा होगा आप इसकी स्टिक की लंबाई भी देख सकते हैं दोस्तों काफी जादा है ज़ादा लंबाई की stick होने का मतलब है कि इसका balance ज़ादा रहेगा और rocket ज़ादा height पकड़ेगा इससे higher quality में आपको बहुत ही बड़े size के rocket देखने को मिल जाते हैं जो की 6 pieces की packaging में आते हैं दोस्तों चलिए अब हम next firework देखते हैं इसकी MRP लिगी है 310 रुपीस लेकिन हमें यह box मिला है 90 रुपीस का एक box में आते हैं 10 pieces और आपको यह box मिल सकता है wholesale में 70 रुपीस तक का इसकी काफी premium packaging है आप देख सकते हैं box पे सही तरीके से जलाने का तरीका भी दिया गया है यह हमने हमारे channel पे पहले भी test करी है और यह इस साल वाला variant है जैसा कि हमने आपको पिछली वीडियो में बताया जिन crackers के नाम में deluxe लिका होता है वो ज़्यादा premium होते है normal crackers से चले इस box को खोल कर देखते हैं इस चकरी की speed बहुत ही तेज होती है दोस्तों और यह देखी अंदर से कुछ इस परकार की है आप देख सकते हैं पिछले साल से काफी different है इस साल वाली चक्री दोस्तों चलिए वह हम एक पीस देखते हैं पास से दोस्तों तो आप देख सकते हैं इसके एक दम proper branding करी है उपर लिखा है डिलक्स पीश में संशाय नीचे चक्री आप इसके effect वाला पार्ट देख सकते हैं यह 60 cm की चक्री है यानी मेरे इसाब से लगबग 25 से 30 सेगंड़ों चलेगी ही इस वाली चक्री की खास बात यह है कि यह बहुत ही जल्दी बहुत ही जादा तेज स्पीड पकड़ लेती है आप इसका base वाला पार्ट पी देख सकते हैं जादा अच्छी quality का नहीं है लेकिन काम चला देगा चले अब हम दोस्तों अगला firecracker देखते हैं अगला पटा का दोस्तों हमारे पास है योयो ब्रेंड का bullet 315 इसकी MRP लेकी है सिरफ 65 रुपीस और हमें box पड़ा है 50 रुपीस का आपको यह wholesale में 40 रुपीस का भी मिल सकता है और एक box में आते हैं 10 pieces यह एक bullet cracker है दोस्तों इसल पूरे एरिया में इन्होंने ढंग से explain किया है कि bullet bomb को कैसे जलाना है उसके रवा मुझे एक और चीज पसंद आई इस box में कि इन्होंने MRP exaggerate नहीं की है जो है so है आप यह देख सकते हैं अंदर से कुछ इस प्रकार के bullet crackers मिलते हैं हमार को देखने में बहुत ही अच्छी quality के और बहुत ही सुन्दर लग रहे हैं सारे के सारे bullet crackers मुझे इनकी quality काफी पसंदाई light blue और dark blue कलर के देखने को मिलते हैं हमार को इसमें काफी बड़ा size इन bullet crackers का जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने खुद notice किया है कि जो पतले और लंबे bullet crackers होते हैं वो जाधा ची quality के होते हैं ये वाला वैसा ही है इसका fuse जाधा ची quality का नहीं है पर काम चला देगा इसे हमेशा केरफुली चलाएं और ध्यान से जलाएं चलिए दोस्तों अब next पताका देखते हैं नेक्स्ट क्रेकरी स्टैश के लिए हमारे पास है तो शार ब्रेंट की color sparklers number 60 इसकी MRP लिए 120 रुपीस लेकिन हमें ये box मिला है only 50 रुपीस का आपको ये wholesale में 30 रुपीस का भी मिल सकता है और एक box में आते हैं 5 pieces नमबर 60 का मतलब है कि ये 60 cm की sparklers है यानि कि ये बहुत ही जाधा देर तक चलती हैं दोस्तों ऐसी sparklers काफी जाधा अच्छी होती हैं दोस्तों क्योंकि आप एक ही full जड़ी से खूब सारे पटा के जला पाते हैं चलिए दोस्तों अब इस box को खोल कर देखते हैं तो आप ये देख सकते हैं अंदर से काफी अच्छी quality है इनकी price के हिसाब से पीछे से इनको पूरा cover करके रखा है ताकि इनका जो मसाला है वो जाधा गिरेना चलिए इन sparklers को बाहर निकालते हैं दोस्तों और आपको close up में दिखाते हैं तो आप ये देख सकते हैं काफी अच्छी quality है इन sparklers की और काफी जाधा लंबी है इनका जो मसाले वाला पार्ट है वो भी काफी जाधा दिया हुआ है हमारको normal sparklers है और जो लोही वाला पार्ट है वो भी अच्छ 51 रुपीस लेकिन हमें ये box मिला है only 160 रुपीस का आपको ये wholesale में 120 रुपीस तक का भी मिल सकता है और एक box में आते हैं 10 pieces रंगिला नाम से लग रहा है कि इन flower pots का effect जो normal flower pots होते हैं उनसे थोड़ा अलग और colorful हो सकता है चलिए दोस्तों इस box को खोल कर देखते हैं तो आपको लिखा है sunshine बीच में रंगी ला और नीचे company का नाम उसके लाव अब इसका base वाला पार्ट देख सकते हैं काफी solid गत्ता है लगाया वा नीचे ताकि ये डगमगाए नहीं और साथ ही साथ अब इसका top वाला पार्ट भी देख सकते हैं fuse clearly visible है ताकि असानी हो इसे जलाने में म मुझे काफी पसंद आया यह flower pot इसके price के हिसाब से और वैसे भी चलिए हम अगला firework देखते हैं दोस्तो नेक्ट फार क्रेकर दोस्तो हमारे पास है महालक्षमी ब्रेंड की mega red sparklers ये green cracker है इसकी MRP लिगी है दोस्तो 250 रुपीस लेकिन हमें ये box मिला है only 25 रुपीस का और ए इसी साथ ऐसी sparklers बहुत ही जल्दी जल जाती है और पठाके जलाने में काफी काम आती है तो दोस्तों box के अंदर आपको एक plastic का packet मिलता है जिसके अंदर सारी की सारी sparklers रखी है जो हमने महालक्षमी ब्रेंड की green sparklers दिखी थी पिछले stash में उसमें ऐसा कोई plastic packet नहीं था पर उससे हमें कोई फरक नहीं पड़ता आप यह देख सकते हैं इसका effect वाला पार्ट भी काफी है और साथ इसाथ जो पकड़ने वाला पार्ट है वो भी काफी जादा दिया हुआ है यानि कि यह sparklers काफी हद तक safe है आपको ऐसी sparklers 20 पे डब्बे के हिसाब से भी मिल सकती है चलि हमें एक पीस आता है यह 12 shots का cake है और रविंद्रास ब्रेंट और रविंद्रास ब्रेंट बहुत ही अच्छा है sky shots के लिए यह एकदम packed and sealed sky shot है जैसा कि आप देख सकते हैं चलिए इसकी उपर से plastic wrapping हटाते हैं दोस्तों इस sky shot cake की खास बात यह है दोस्तों कि इसके अंदर जो तो आप देख सकते हैं कि अंदर से कुछ ऐसी wrapping लगी है उपर से रविंद्रास ब्रेंट की mini mouse विगारा बने हैं इसके उपर और यह देखे इसका fuse normal fuse है जो sky shots में लगता है वो वाला fuse नहीं है यह पेटी भी थोड़ी सी side से damaged है चलिए इस paper को भी फाड़ कर देखते हैं कैस अंदर से पूरा sky shot तो जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों आदी से जादा पेटी के लगबग सारी पेटी खाली है और अंदर 12 shots diagonally रखे हुए हैं तब ही तो पेटी side से दब रही थी इसका fuse आप देख सकते हैं एक तरफ से white है और दूसरी तरफ से आप देख सकते हैं ज साथ इसकी sites पे देख सकते हैं रविंदरास brand की branding लगी है आपको ये sky shot दोस्तों wholesale में 200 रुपीस का भी मिल सकता है तो friends इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को like ज़रूर करें एम करते हैं 5000 लाइक के लिए नीचे लाल वाला बटन दबा कर दो कर दो